हेलो प्यारे बच्चों आप सभी का स्वागत है बीडियेस अस्टोरियल्स में जहां मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तेनाली रामा की श्रंखला और इस श्रंखला में हम तेनाली रामा से संबंदित बहुत प्यारी-प्यारी कहानिया सुन रहे हैं है ना और मैं आपको क्या कर रही हूँ सुना रही हूँ तो आईए आज हम एक और कहानी सुनते हैं तो आप सब तयार है ना चलिए बढ़ते हैं कहानी की और आज की कहानी है राजा का उपहार एक बार राजा कृष्ण देव राए बहुत खुश थे राजा कृष्ण देव राए वही जो विजय नगर सामराज के राजा थे है ना? वह तेनाली से बोले, तेनाली कौन? वही, जो उनके अश्टदिक गजों में से एक थे आज मैं तुम्हें एक पूरा नगर भेट करना चाहता हूँ तो राजा कृष्ण देव राए तेनाली से क्या बोले? कि आज मैं तुम्हें पूरा एक नगर, मतलब एक शहर भेट करना चाहता हूँ, भेट करना चाहता हूँ अर्थार कि मैं तुम्हें ये उपहार सरूप देना चाहता हूँ है ना, जैसे हम किसी को गिफ्ट देते हैं तो उसको भेट कहते हैं, उपहार कहते हैं हिंदी में ठीक है, तेनाली ने जुक कर राजा का शुक्रियादा किया शुक्रियादा करना मतलब थैंक यू बोलना और फिर क्या हुआ, बहुत दिन बीट गए, परन्तुर राजा ने आगे की कारिवाई नहीं की मतलब बहुत दिन राजा ने ऐसा बोलतो दिया, कि मैं तुम्हें एक नगर भेट करना चाहता हूँ लेकिन फिर क्या हुआ, राजा अपनी कही हुई बात को भूल गए और कई दिन बीट गए, और इस बात पर फिर कोई कारिवाही भी नहीं हुई तब क्या हुआ, कि वास्तव में राजा तेनाली से किया गया, अपना वादा भूल गए थे वो सचमुच अपना वादा भूल गए थे तेनली राजा को उनके उनका वादा याद दिलाने के लिए किसी मौके के तलाश में थे अब क्या होता है जब कोई हमको कोई प्रॉमिस करता है कोई वादा करता है तो हम अगर उसे बार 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 अगर उसे वो याद दिलाए न तो क्या होता है कि वो एक टाइम पे जाके चिड़-चिड़ा हो जाता है तो हमें हमेशा युक्ति से काम लेना चाहिए कैसे कि किसी को अगर उसकी बात याद दिलानी है तो उसके लिए एक उचित मौके का इंतजार करना चाहिए है ना तो तेनाली ने बस वैसा ही किया और वो एक अच्छे मौके की तलाश में थे कि जिससे एक अच्छा मौका आए और मैं राजा को अपना वादा याद दिला सकूँ एक दिन अरब का एक व्यापारी विजयन अगर घूमने आया अरब सामराज जहां से एक व्यापारी व्यापारी वतलब जो वहाँ व्यापार करने आया था हो सकता है वो जानवरों से समंदित व्यापार हो या किसी भी प्रकार का है ना बिजनस तो आप सब समझ गए कि वो जो व्यापारी था अरब से आने वाला वो कहां आया सीधा विजय नगर और वह अपने साथ एक उट भिलाया था उट समझ गये ना? उट कैसा होता है? उचासा, लंबासा और उसकी पीट पर होती है कुबड और ये क्या होता है? कौन होता है? दिमाग लगाईए ये होता है रेगिस्तान का जहाज है ना? क्योंकि रेगिस्तान में उट बहुत तेजी से चलता है और वहाँ पे इसे रेगिस्तान का जहाज कहां जाता है? तो वह अपने साथ एक उट भी लाया था इससे पहले विजय नगर बासियों ने कभी उँट ही नहीं देखा था अच्छा तो विजय नगर सामराज के जो लोग थे न वहां रहने वाले उन्होंने कभी इससे पहले उँट नहीं देखा था तो फिर क्या हुआ अब जब आपने कोई चीज नहीं देखी है तो आपके अंदर एक उठसुपता होती है ना कि चलिए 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 चल के देखते हैं तो फिर क्या हुआ इसलिए उट को देखने के लिए लोगों की भीड उमड पड़ी अब अगर हमारे गली में या कुछ कहीं पर हम जहां रहते हैं उशेत्र में अगर कुछ ऐसी चीज आ जाये जो हमने कभी ना देखी हो तो ऐसा होता है ना आप लोगों ने देखा होगा ना कि उसे देखने के लिए वहां इखटा हो जाते हैं लोग फिर उमड पड़ती है तो भई राजा ने भी जब उन्होंने सुना कि ऐसे ऐसा कोई ऊट लेकर आया है और चुकि इन्होंने भी नहीं देखा था तो राजा और तेनलाली राम भी फटा-फट से चल दिए कि चलो भई तेनली अपन भी चलते हैं कि ऐसा कौन सा ऊट आया है तो वो दोनों भी उसको द देखा ही नहीं तो फिर राजा बोले कि यह उट कितना भी जित्र जानवर है इसकी गर्दन कितनी लंबी है और इसकी पीट पर कूबड भी निकला हुआ है मैं तो इसे देखकर हैरान हूँ तेना ली को आखिर वेर मोका मिल ही गया जिसका वे इंतजार कर रहे थे किसका याद आया कुछ अगर आप कहानी ध्यान से सुन रहे है न तो पक्का आपके दिमाग में ये बात आ गई होगी क्या यही कि जो राजा ने तेनाली राम से वादा किया था और वो उस मादी को भूल गय थे बस उसे याद देनाले के लिए तेनाली को क्या मिल गया मौका जिसका उन राज मुझे लगता है यह उन्ट पिछले जनम में जरूर कोई राजा हो रहा होगा इसने किसी से नगर देने का वादा किया होगा और अपना वादा भूल गया होगा इसलिए इश्वर ने इसे सजा देने के लिए राजा से एक भद्दे जानवर के रूप में बदल दिया होगा तो तेनाली ने अपनी युक्ती का प्रयोग किया और राजा को अपना वादा याद दिलाने के लिए उनसे कह दिया कि देखिये महराज मुझे ऐसा लग रहा है कि यह उन्ट पिछले जनम में जरूर कोई राजा रहा होगा है ना और इन्होंने किसी से नगर देने का वादा किया होगा और वो अपना वादा भूल भी गए होंगे तो फिर इश्वर ने भगवान ने इनके साथ क्या किया इनको सजा दी और सजा के सो रूप में इनको एक भद्दा जानवर मतलब जो की बहुत अजीब दिखने वाला हो जिससे कोई जादा मतलब देख के खु ना तो राजा के सामने सारी स्थिती बिलकुल पानी की तरह साफ हो गई और उनको क्या याद आ गया उनको याद आ गया कि अरे इसी प्रकार का वादा तो मैंने किस से किया था तेनाली से किया था लेकिन मैं तो अपना वादा भूल गया था अब जैसे राजा को याद आया तो राजा ने वापस महल लोटकर अपने खजांची को आदेश दिया कि तेनाली को नगरदान करने की पूरी विवस्था शीगर की जाए क्योंकि वो डर गए कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया कोई ऐसा नहों कि अगले जनम में मैं भी उट बन जाओं तब राजा के आदेश पर एक ही बार में पूरी कारवाई की गई और तेनाली ने राजा का शुकरियादा किया और खुशी खुशी वहाँ से चले गए तो प्यारे बच्चों कैसी लगी आप सबको आज की हमारी ये कहानी आशा करती हूँ आपको ये कहानी बहुत पसंद आई होगी और आज की कहानी से हमें क्या सिक्षा मिलती है हमें ये सिक्षा मिलती है कि जैसे कई बार होता है न कि आपके घरों में आपकी मम्मी या आपके बड़े अगर आपसे कभी कोई वादा कर देते हैं कि भई अगर बिटा आप ऐसे ऐसे हमारी बात मानोगे या ऐसे कोई काम करोगे तो हम आपको ये उपहर से रूप देंगे या ये गिफ्ट मिलेगा या यहां ले जाएंगे या बाहर घूमने ले जाएंगे या आपके लिए कुछ ऐसा बनाएंगे और अगर वो भूल जाते हैं तो आप उन्हें बार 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 वो बात को याद दिला कर उन्हें परेशान मत कीजिए बलकि किसी एक अच्छे मौके का इंदुजार कीजिए और उन्हें अपनी युक्ती से उनकी बात याद दिलाएंगे जिससे वो काम भी हो जाएगा और वो चिड़चड़े भी नहीं होंगे आप पर गुसा भी नहीं होंगे है ना तो ये छोटी छोटी बातें हमें हमेशा सीख लेनी चाहिए है ना तो आज की कहानी आप सब को बहुत पसंद आई होगी ऐसी मुझे आशा है और मैं आती रहूंगी आप सभी के लिए ऐसी और प्यारी प्यारी कहानियों के साथ तो है ना तब तक के लिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए खुश रहिए और सबसे ज़्यादा अपने बड़ों का कहना भी मानिये है ना तो मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए गुड़ बाई